अपने स्कूल का व्लॉग और जो मैं आपको दिखा रही हूँ यह थर्मा पॉल दिखा रही हूँ जिस पे मैं फोटो फ्रेम बना रही हूँ अपने बच्चों के लिए अपने स्टूडेंट के लिए जिसमें मैं बच्चों की पिक्स क्लेक करूंगी आप लोग को भी दिखा होंगी और साथ ही साथ यह हमारा जो एविंट है मदर डे और साथ ही साथ इद मिलन पार्टी दोनों की सेलिवेशन साथ ही हो रही है और उसी की डेकुरेशन हो रही है साथ साथ ही मैं आपको इद कार्ट जिखा ओ सौरी मदर्स डे कार्ट जिखा रही हूँ जो पैरेंट्स के लिए बनाए गए हैं, मदर्स के लिए बनाए गए हैं, स्टूडन्स हमने बनवाए हैं अपनी मदर्स के लिए और जो कि आप लोग देखें कितने अच्छे और प्यारे प्यारे बनाए हैं, कितने हसीन लग रहे हैं इसमें स्लैक करना हमार लिए बहुत मुश्किल होगे तो साथ ही साथ ही हम लोग बना रहे हैं अपने स्टूडन चोटे स्टूडन के लिए Mother Day कार्ड की के वो छोटे बच्ची होते हैं वो लोग नहीं बना सकते तो मैं और मेरी फ्रेंड मिलके हम लोग यह बना रहे थी सब स्टूडन को दी थी हमने कट्डर गार्डन के बच्चों को खासते और में चोटे बच्चे होते हैं इस तरह की जिज़ते शादी अब कर्ड दिखाई दे रहा है जो मैंने दिखा रही हूं मैं आपको जो मेरे सब स्टूडन ने बनाया था दोनों केमपस के बच्चों ने यह हमारे सेकंड केमपस के हैं जुसमें सबसे जाद अच्छे बच्चों ने जो बनाया था उसके सेलेक्शन हैं अलग हुई है और आप लोग भी अपने कमेंट सेक्शन में जरूर बतायेगा क्या आपको कौन सा कारड अच्छा लगा ताकि आपके रीवियो भी हमें मिलेंगे सेलेक्शन करने में असानी हो जाएगी हमें आप भी अपना रीवियो दीजीएगा और सब स्टूडन्ट जो मुझे कह रहे तो प्लीज वो अपने कमेंट जरूर करिएगा जिसको आपकी पिक्स नजर आज़ा जिसको नहीं आए तो उनके लिए माज़रत विए कि मैंने सेलेक्टिट तस्वीर नहीं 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 कोशिश मेरी यही थी कि मैं कम से कम प्लीज मुझे जरूर पताएगा कैसा लगता मेरे व्लॉग में कमट सेक्षिन में जरूर करते हूं आपके सारे मैरे कमेंट रेट करती हूं और उसमें आपको रिप्लाइ भी जाती हुए नेक्स दे था जो हमारी इद्मिलन पार्टी का दे था और उसमें मेरी फ्रेंड माशालला बहुत अच्छे त्यार हो किया इंती जो ने ड्रेस वेर किया था वो भी आपको दीख रहा होगा और मैचिंग की उनकी ट्रिंग्स भी और चूड़ियां भी सब आप देख सकते हो और बताइएगा आपको कैसी लगरी थी यह भी मेरी टीचर और बताइएगा और यह देखे कि अच्छा लग रहा है कार्ड्स के मैंने प्रड़ी मतलब कार्ड्स यह हमारे बच्छे ने किये थे हमारे स्टुडर्ण ने अपने म कि मैं किस तरह त्यार हो के आई थी बस बहुत मज़ा किया हम सब फ्रेंट ने मिलके मारे स्टाफ माशालला बहुत कॉपरेटीव है बहुत खुशी हर चीज में सेलेक्शन कहरी हूं को करता है एक दुसरे से बढ़के काम करने की कोशिश होती है और साथे साथ हम जब सुब जो बॉक्स त्यार करते हैं बच्चों के लिए यह इसी हो जाते हैं बच्चों को खाने के लिए किसमें आइटम सोथे इन सेलेक्टिड जो हमारे पुर्स बनाते हैं और साथे साथ बॉक्स बन रहा है मेरे टीचर मॉबाइल बे आपको दिखा रही है क्याप वीवर्स को काम करते हुए दिख रहे हैं तो आपके मुबाइल भी दिखेंगे माशाला माशाला यह जो फोटो फ्रेम बनाता है इसमें सबसे पहले पिक्स मेरे अपने प्रिंसिपल की ले थी जो के माशाला बहुत अच्छी है बहुत कॉपरेटिव है और मज़ा वही आता आपको काम करन करने कर जहां आपके प्रिंस्पल बहुत अच्छी हों को अपरेटिंग हो आपकी हर बात को समझते हूं साथ यह सबसे हमारा शोटा शजादा है स्कूल का और बहुत अच्छा स्ट्यूड़न्ट है बाते भी इसकी बहुत अच्छी होती और यह मेरे लिए मिठाई लेके आ साथ ली थे और मेरे साथ जादे भी आये थे और यह सब भी स्टूड़न्ट है जिन्होंने पिक्स अपनी ली थी और कहा था मुझे टीचर हमारी पिक्स भी जरूर ब्लॉग में आट कीजिएगा आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा किस किस ने अपने पिक्स को करेंट भी जरूर बधाओट ट्रेस को च्छल के में जरूर बहुत चेंज लगते हैं कि अपने स्कूल उनिफॉर्म में तो और उसी के साथ जो सबसे अच्छा लमा था हमारा ईदी लेने का जुमारे सार हमें एदी दे रहे तो बहुत मजा आता है एदी लेने में और देने ए यह देखें दोनों यह माशालली एक हो क्साकर आर्म संबोब है। कए हमें ये दें, ये दें,ład sustainability बच्चे बहुत खुश ते separating, बच्चे बहुत अच्छा लगता अच्छा लगता है, इस चोड़ी श्ड़ीमेंट बच्चों को असास सेलिपरेट करते हैं और बस इनको imminent lunch box दे दिया गए पूना के भी ही और सब्सक्राइब करनाया विरुर्ण ससु convention मैं लिख कर दो आपका करना है अच्छे अच्छे व्लोग आपके लिए इसी तरह से बनाती रहूंगी और इस आपजादे देखें मेरे कैसे खेल रहे हैं इस इस्टूड़न के साथ पहले तो इनकी किसी से बनती ही नहीं लगी जब बनती है तो फिर बहुत जादा खुश हो जाते हैं उनके साथ सब के साथ खेलने लग जाते हैं और साथे साथ इनकी मस्तियां शुरू थी है फिर अपनी मस्तियों में मगन हो गए थे और आज का व्लोग मेरे यहीं तक का है फिर इन्शालला किसी नए व्लोग में मिलोंगे किसी नए जगा पर आज मुझे इजाज़त दीजिए अल्ला हाफिज